So hey guys welcome back to power drag. आज एक ऐसी मस्कुलर गाड़ी के बारे में बात करेंगे, एक ऐसी गाड़ी ऑफ रोड ऑफ रोडिंग की बादशाह किंग कार स्कॉर्पियो। इस गाड़ी को ब्लैक कलर में लेने का भाई स्वैग ही अलग है, रोड प्रेजेंस अलग है, रोड पे दस गाड़ियों में चलती हुई अलग ही दिख जाएगी। देखो भाई, ये एक ऐसा नाम है, एक जैसे कि आप कहते हो कि भाई बाइक्स जा रही हैं, रॉयल इनफील्ड एक अलग ही है, वैसे आप कह सकते हो भाई स्कॉर्पियो एक अलग ही लेवल की चीज़ है। इस गाड़ी से आपको जो करना है वो कर लो, ऑफ रोड करना है ये कर सकती है, ख़राब रास्तों पे ले जाना है ये जा सकती है, अंधाधुंध इसके अंदर ज़्यादा लोग बिठा के रगड़ना है घसीटना है ये कर सकती है, इसके अंदर खूब सारा सामान ठूस के लेके जाना है आप कर सकते हो। बस इस गाड़ी की देखो एक ही चीज़ थी जो थोड़ी सी डाउन साइड थी अभी तक के लिए, जो थी वो ग्लोबल एनकैप की रेटिंग की सेफ्टी के मामले में जीरो स्टार है, बट फिर भी इसकी सीट काफ़ी हद तक ठीक थी, बचा लेती बचा लेती थी लोगों को, बट फिर भी ग्लोबल एनकैप में ज़ीरो स्टार थे। बट अब महिंद्रा स्कॉर्पियो कुछ ऐसा तूफान लेके आने वाली है जैसा पहले थार लेके आई। पहले महिंद्रा ने थार लॉन्च करी, पता था लोगों को पसंद आएगी, इतनी बिकी आज भी कई कई महीनों की वेटिंग है। फिर महिंद्रा ने X U V seven double O launch करी, वो उससे भी ज़्यादा गलत लेवल पर आतंक मचा रही है। कुछ ही दिनों के अंदर उसकी एक लाख प्लस की बुकिंग हो चुकी है। अब नेक्स्ट लेवल है स्कॉर्पियो का, ये फरवरी मार्च तक आपको 2022 में देखने के लिए मिल जाएगी। ये महिंद्रा ने सही करा कि हाँ भाई इसका लॉन्च थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया, वरना इस टाइम पे दोनों गाड़ियाँ लॉन्च करते तो कहीं ना कहीं स्कॉर्पियो की सेल्स फिगर पे भी फ़र्क पड़ता है और X U V seven double O पे भी। ये काम सही करा उन्होंने कहा जिन्हें एक्स यू वी पसंद है, जिनको थोड़ा सा premium comfort convenience top end features चाहिए वो एक्स यू वी देख लो, जिनको ऑफ रोडिंग की बादशाह स्कॉर्पियो नाम ही चाहिए वो लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर लो, आपके लिए स्कॉर्पियो फरवरी 2022 या मार्च 2022 तक आ रही है। अब इस स्कॉर्पियो को जो अभी स्कॉर्पियो आती है उसकी जैसी समझने की आप लोग गलती मत करना, क्योंकि ये होगी एक मॉडर्न स्कॉर्पियो जो सिर्फ ऑफ रोडिंग की किंग नहीं होगी, ये हर चीज़ में किंग होगी। आपको इसके लुक वाइज बात करोगे, लुक्स में टेन ऑन टेन रहेगी। हालांकि लुक्स के ऊपर मैं कमिट नहीं करता हूँ, वो देखो अपनी अपनी पर्सनल प्रेफरेंस रहती है कि आपको क्या लुक पसंद है, मुझे क्या लुक पसंद है या आपके फ्रेंड को क्या लुक पसंद है। तो वहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो काफ़ी हद तक आपको जो अभी करंट जनरेशन की स्कॉर्पियो सिमिलैरिटीज़ देखने के लिए मिल जाएंगी। बट ये होगा कि हाँ अब जो स्कॉर्पियो की हाइट है उसको थोड़ा सा डिक्रीज़ कर रही है महिंद्रा, जिससे कहीं ना कहीं जो इसका बॉडी रोल है वो कम हो जाएगा। यही सेम चीज़ इन्होंने अप्लाई करी है अपनी थार के ऊपर भी। बॉडी रोल कम होगा, हाइट थोड़ी सी डाउन होगी, उससे इसके सीधा सीधा बेनिफिट मिलेगा विड्थ पे। इंटीरियर में बैठने वाले लोगों को जो शोल्डर रूम है वो थोड़ा सा अच्छा प्रोवाइड हो जाएगा, जो पहला बेनिफिट चला जाता है हाइट डिक्रीज़ करने का। ड्रॉबैक हाइट डिक्रीज़ करने का मैं यही बोलूँगा कि गाड़ी आपको बहुत ज़्यादा ऊंची नहीं मिलेगी, थोड़ी सी छोटी लगेगी, मतलब बहुत छोटी नहीं, थोड़ी सी नीचे लगेगी देखने में, जो कि आप लोग कह सकते हो कि आपको अगर बॉडी रोल पसंद था या फिर आप लोग उससे इंजॉय करते थे तो वो चीज़ अब वाले स्कॉर्पियो के अंदर बहुत ज़्यादा पुरानी वाली जितनी नहीं मिलेगी, थोड़ा बहुत नाम मात्र बॉडी रोल अभी भी मिल जाएगा।
अगली चीज़ इस गाड़ी के अंदर आपको फ्रंट में डुअल प्रोजेक्टर का सेटअप देखने के लिए मिलेगा, जिसमें प्रॉपर एलईडी वाइट लाइट देखने को मिलने वाली है, जो बेस्ट चीज़ है, जो बढ़िया है, मज़ेदार चीज़ है। नेक्स्ट चीज़ आपको इस गाड़ी के अंदर क्या देखने के लिए मिलेगी, टोटली रीडिज़ाइन हुई हुई फ्रंट का बम्पर, न्यू महिंद्रा का लोगो, रीडिज़ाइन हुआ हुआ फ्रंट का जो आपका प्रॉपर जो बम्पर के आसपास की फॉग लैम्प की हाउसिंग है वो, क्योंकि this is our next generation, कोई फेस लिफ्ट नहीं है, तो इसलिए सभी कुछ टोटली चेंज देखने के लिए मिलेगा। हालांकि जो महिंद्रा का सिग्नेचर डिज़ाइन है स्कॉर्पियो को लेकर, वो सारी चीज़ों में चेंजेस नहीं आएंगे, जैसे कि रियर का टेल गेट, वो अभी भी आपको साइड फेस ओपनिंग वाला ही देखने के लिए मिलेगा। हालांकि थर्ड रो में बैठने वाले पैसेंजर्स को कंफर्ट में ध्यान रखते हुए महिंद्रा ने फ्रंट फेसिंग सीट लगा दी है, जो फिफ्टी फिफ्टी के रेशो में स्प्लिट होंगी, जिसमें कि आप लोगों को ठीक ठाक लेग रूम मिल जाएगा। साइड फेसिंग के कंपैरिजन में लेग रूम और आपको जो थाई सपोर्ट है, बैक सपोर्ट है, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि साइड फेसिंग वाली सीट पे चलो आप लोग क्रॉस में थोड़ा सा पैर करके बैठ जाओगे, बट जो मेन कंसर्न रह, रहा करता था वो रहता था आपका भाई बैक सीट को लेकर कि मतलब बहुत छोटी है, पैसेंजर्स अच्छे से लॉन्ग राइड्स नहीं कर पाते, तो वो सारी चीज़ें अब न्यू वाली स्कॉर्पियो में काफ़ी हद तक महिंद्रा ने रिजॉल्व कर दिया है, उसके लिए बिग थम्स अप। अब ये स्कॉर्पियो मैंने आपसे ऐसा क्यों बोला था कि नॉर्मल स्कॉर्पियो जैसी नहीं रहेगी जो ऑफ रोडिंग की किंग हो, ये हर चीज़ में किंग होगी। वो इस वजह से मैंने बोला था क्योंकि अब आप लोग इस गाड़ी के अंदर अगर कंफर्ट कन्वीनियंस के फीचर ढूंढ रहे हो, जैसे कि सनरूफ, कीलेस एंट्री, बड़ा infotainment screen, Android Auto, Apple CarPlay, वो भी वायरलेस वाले, मतलब कि जो एक कंफर्ट कन्वीनियंस के सारे फीचर एक छोटी गाड़ी आठ दस लाख की ऑफर करती है, वो सारी चीज़ें अब आपको महिंद्रा स्कॉर्पियो भी ऑफर करेगी। आज तक ये गाड़ी ने सिर्फ आपको बाईस सौ लीटर वाला या दो हज़ार लीटर वाला डीजल इंजन दिया है, बट अब आपको ये एक दो हज़ार सीसी का पेट्रोल इंजन भी ऑफर करेगी। वही सेम इंजन होगा जो सा आपको X U V seven double O में है, वही अब आपको स्कॉर्पियो में भी देखने के लिए मिलेगा। जो अच्छी चीज़ है, जिन लोगों का ज़्यादा रन नहीं है, कभी कभार चलाते हैं, कम यूज़ में लेते हैं, उनके लिए पेट्रोल इंजन अच्छा रहता है। वरना डीजल इंजन का थोड़ा सा सबका ये रहता है कि ज़्यादा अच्छे से यूज़ ना करो, खड़ी रहती है गाड़ी, तो फिर गाड़ी बहुत कॉस्टली पड़ती है, क्योंकि डीजल इंजन पहले महंगा आता है एज़ कंपेयर टू पेट्रोल एक डेढ़ लाख रुपए, और फिर आप गाड़ी नहीं चलाते हो तो फिर वो सारी चीज़ें भी रहती हैं कि हाँ भाई पेट्रोल ही बेटर रहता है, तो उस कंडीशन में पेट्रोल यूज़र्स के मज़े आ जाएंगे जो लोग पेट्रोल चाहते थे। स्क्रीन इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को अराउंड एट इंचेस अबव देखने के लिए मिलेगी with Android Auto, Apple CarPlay, शायद से वायरलेस आप लोग इसके अंदर एक्सेस कर पाएंगे। जैसे आपको थीम या फिर आप लोग जैसा आप लोग कह सकते हो कि interface X U V seven double O का है, सेम टू सेम वैसा ही इंटरफेस और थीम आपको इस गाड़ी के अंदर भी देखने के लिए मिल जाएगी, जो अच्छी चीज़ है। एंड अगली चीज़ आपको इसके अंदर मिलेगी, उसके अलावा wireless Android Auto, Apple CarPlay तो मिलेगा ही मिलेगा, और गाड़ी के अंदर आपको मिलेगी एक इलेक्ट्रिक सनरूफ जिसका साइज़ होगा ठीक ठाक अच्छा खासा बड़ा होगा। पैनोरामिक इसके अंदर नहीं आएगी, पैनोरामिक चाहिए तो इसकी बड़ी बहन X U V seven double O में मिल जाएगी। Roof rails electronically adjustable, foldable, O R V Ms वगैरह, एन वी एच लेवल काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस होंगे। ग्लोबल एन कैप में at least four to five star की रेटिंग अचीव करेगी, फाइव आउट ऑफ।
एंड गाड़ी के अंदर आप लोगों को सिक्स स्पीड मैनुअल ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन आएंगी, पेट्रोल डीजल दोनों इंजन देखने के लिए मिलेंगे। सेवन सीटिंग की लेआउट मिलने वाली है, four by four off roading वाला वेरिएंट भी मिलेगा। इसमें फोर बाई फोर आएगा, थार में फोर बाई फोर है, X U V seven double में ऑल व्हील ड्राइव है। तो इसमें आप लोग अपने हिसाब से स्विच कर सकते हैं कि फ्रंट व्हील चला रहे हैं या रियर व्हील चला रहे हैं। गाड़ी आपकी रियर व्हील ड्राइव देखने के लिए मिलेगी जहाँ तक एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि स्कॉर्पियो में रियर व्हील ड्राइव नहीं आया तो फिर तो फिर स्कॉर्पियो स्कॉर्पियो थोड़ी कहलाएगी। हालांकि इन सब चीज़ों की छोटी मोटी गलती कंपनी नहीं करती है। और आपको ये भी पता होगा कि भाई जैसे कि टाटा ने एक मिस्टेक कर रखी है अपनी स्कॉर सॉरी अपनी सफारी के साथ और हैरियर के साथ उन्हें फ्रंट व्हील बना रखा है ड्राइव, तो वहाँ पे काफ़ी लोग रियर व्हील ड्राइव पसंद करते हैं जिनको कोर ऑफ रोड वगैरह करना होता है, तो उन लोगों के लिए तो भाई स्कॉर्पियो बेस्ट रहेगी, या फिर अपनी X U V seven double O से भी आप लोग कर सकते हो। तो उन सारी कंडीशंस के अंदर कहीं ना कहीं आप अगर सिमिलैरिटीज़ देखोगे तो स्कॉर्पियो को थोड़ा सा पॉजिटिव मिल जाएगा। एक्सपेक्टेड है इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को dual zone automatic climate control भी मिलेगा, ड्राइवर का और को ड्राइवर का अपने अपने हिसाब से टेम्परेचर एडजस्ट हो सकता है। और सेकंड रो में बैठने वाले पैसेंजर्स को भी अब अच्छा खासा कंफर्ट मिलेगा। और स्कॉर्पियो के अंदर ये भी कहा जाता था कि इसका डैशबोर्ड बहुत ही ज़्यादा छोटा है तो थोड़ी सी एनोइंग लगती है, उस चीज़ के ऊपर महिंद्रा ने काम करा है। प्लास्टिक पार्ट जो है इसके वो बहुत ही ज़्यादा बेटर यूज़ करे हुए हैं। कार के अंदर आपको क्रूज़ कंट्रोल मिलेगा, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलेगा, न्यू महिंद्रा का लोगो स्टीयरिंग व्हील के ऊपर और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी आने वाले हैं। तो अब आप लोग कह सकते हो कि हाँ भाई महिंद्रा ने मज़े से बांध दिया, कुछ एक कंप्लीट पैकेज सा निकाल दिया है जिसके ऊपर भाई बिल्कुल मतलब आपको मज़ा आ जाएगा अगर आप सोच रहे हो लेने का, तो मतलब ये एक बेस्ट चीज़ रहने वाली है। तो इस चीज़ के लिए महिंद्रा को एक बिग थम्स अप बनता है। और न्यू वाली स्कॉर्पियो लेने के लिए क्या आप लोग एक्साइटेड हो? मेक श्योर कमेंट डाउन करके बताना अगर आपका लेने का प्लान है तो आप लोग आने वाले कुछ दिनों तक वेट कर सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ और ऑल पे करो, जिससे कि आने वाली फर्दर वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलते रहें। इस वीडियो में तो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।